नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है हरीश और आप देख रहे हैं Electronics Verma. तो दोस्तों, आज का जो हमारा वीडियो है वो है कि हमारे पास जितने भी Amplifier Board होते हैं उनको हम कैसे यूज कर सकते हैं और किस जगह पे यूज कर सकते हैं। क्योंकि देखिए, वायरिंग तो मैंने आज तक जो है अपने चैनल पे जितने भी बोर्ड आते हैं सबकी वायरिंग दिखा देता हूँ, लेकिन यहाँ पर दोस्तों की कन्फ्यूजन ये होती है कि इन बोर्डों को हम किस जगह पे लगा सकते हैं और कैसे यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको सारे बोर्ड दिखाऊंगा और कहाँ पर और किस जगह पे इनका यूज कर सकते हैं और बढ़िया इनकी साउंड क्वालिटी आपको मिल सकती है। तो इसके लिए ही ये वीडियो दोस्तों मैंने बनाई है। अगर वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना और बेल के आइकन को ज़रूर दबाना, क्योंकि आगे भी आपके लिए ऐसी ही जानकारी मिलती रहेगी। देखिए, सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ ये वाला बोर्ड। ये हमारा बावन सौ और उन्नीस तैंतालीस के अंदर है। तो इसके अंदर आपको जो है सत्तर से अस्सी वाट आराम से मिल जाती है और सत्तर से अस्सी वाट का आप इसका कोई छोटा एम्पलीफायर बना सकते हैं। लेकिन इस एम्पलीफायर को बनाने से पहले इसमें बास ट्रेबल का कनेक्शन ज़रूर करें, क्योंकि बा इसमें सिर्फ ऑडियो इनपुट दिया गया है, इसमें कोई भी बास ट्रेबल नहीं है। तो बास ट्रेबल सर्किट आपको अलग से लगाना पड़ेगा, तभी आप इस बोर्ड को बढ़िया चला सकते हो। और सत्तर से अस्सी वाट तक का कोई भी स्पीकर इस पर वर्क बढ़िया करता है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आती। और यहाँ पर जो ट्रांसफार्मर यूज होगा वो होगा चौबीस जीरो चौबीस, आपका दो से तीन, तीन एम्पियर चार एम्पियर तक का लगा सकते हो। तो देखिए, इसका तो यूज मैंने आपको बता दिया कि सत्तर से अस्सी वाट का कोई भी अगर आपके पास स्पीकर है तो इस बोर्ड का आप यूज कर सकते हो, लेकिन बास ट्रेबल इसके अंदर ज़रूर लगाएं। फिर आ जाते हैं हमारे देखिए तीस पचपन के बोर्ड पे। तो ये तीस पचपन का जो बोर्ड है दोस्तों, ये ऑपरेट होता है अट्ठारह जीरो अट्ठारह वोल्टेज पे, और इसका यूज आप वहाँ कर सकते हैं जहाँ पर आपको डबल चैनल के अंदर सत्तर या अस्सी वाट चाहिए डबल चैनल में। तो यहाँ पर क्या है कि आपको ये टोटल नब्बे से पचानवे वाट का एम्पलीफायर होता है। तो यहाँ पर जो है आप इसके अंदर फिफ्टीन प्लस फिफ्टीन का अगर कोई स्पीकर है आपके पास तो वो आप इससे बढ़िया वर्क करेगा और बढ़िया काम करेगा। इसके अंदर बास ट्रेबल की कोई ज़रूरत नहीं है, इसके अंदर बास ट्रेबल पहले ही लगा हुआ है। और देखिए दोस्तों, मेरे पास बहुत भाई के कमेंट आते हैं कि सर आप इसमें ये बताइए कि चवालीस चालीस के अंदर और तीस पचपन के अंदर हम अलग से बास ट्रेबल लगा सकते हैं क्या? तो देखिए, तीस पचपन और चवालीस चालीस के अंदर पहले ही बास ट्रेबल दिया गया है, तो आपको यहाँ पर कोई भी अलग से बास ट्रेबल लगाने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पर मैंने आपको बताया कि सौ वाट का अगर कोई भी आपके पास सिस्टम है जो पचास प्लस पचास वाट का है तो आप इस तीस पचपन के बोर्ड का यूज कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर ट्रांजिस्टर बावन सौ लगा रखे हैं, आप चाहे तो बावन सौ भी लगा सकते हैं और तीस पचपन के ट्रांजिस्टर भी लगा सकते हैं। फिर देखिए हमारे पास ये आ जाता है डबल चैनल के अंदर बहत्तर चौरानवे। ये देखिए, ये हमारी बहत्तर चौरानवे आईसी है। तो कैमरे में थोड़ा इसका साफ नहीं दिखाई दे रहा नंबर, ये देखिए।
ये है हमारी बहत्तर चौरानवे आईसी और इसका आप कहाँ यूज कर सकते हैं, अगर आपके पास कोई भी ऐसा स्पीकर है जो 100 प्लस 100 वाट का है, अगर आपके पास डेढ़ सौ प्लस डेढ़ सौ भी है तो भी ये वर्क करेगा। डेढ़ सौ प्लस के अंदर ये एकदम बढ़िया काम करता है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आती। इसके अंदर आपका ट्रांसफार्मर यूज होगा चौबीस जीरो चौबीस आठ एम्पियर के अंदर। तो यहाँ पर चौबीस जीरो चौबीस आठ एम्पियर के अंदर ट्रांसफार्मर लगाएं और डेढ़ सौ प्लस डेढ़ सौ इसमें बहुत बढ़िया वर्क करता है। तो इस बोर्ड के अंदर कोई भी बास ट्रेबल सर्किट नहीं आता। बहत्तर चौरानवे का कोई भी आप सर्किट लेंगे डबल चैनल के अंदर तो वहाँ पर कोई भी बास ट्रेबल आपको नहीं मिलता। बास ट्रेबल आपको अलग से ही लगाना पड़ेगा तभी वर्क करेगा। और इस वाले बोर्ड के अंदर जो आता है इसके अंदर कोई भी ब्रिज रेक्टिफायर भी नहीं है लगा हुआ, तो यहाँ पर ब्रिज रेक्टिफायर भी आपको लगाना पड़ेगा अलग से। तो ये हो गया हमारा डेढ़ सौ प्लस डेढ़ सौ वाट का बहत्तर चौरानवे का सेट। अब मैं आपको दिखाता हूँ, देखिए बीस तीस आईसी का जो हमारा बोर्ड आता है, ये देखिए, तो ये हो गया हमारा बीस तीस आईसी का बोर्ड। तो इन मेरे पास ये वाले दो मॉडल रखे हैं तो दोनों ही आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए, तो एक मॉडल थोड़ा सा हल्के में है, एक मॉडल थोड़ा सा बढ़िया में है। तो ये देखिए मेरे पास ये दो मॉडल हैं। ये देखिए, एक ये वाला हमारा बीस तीस है टू पॉइंट वन, एक हमारा ये बीस तीस है टू पॉइंट वन। तो यहाँ पर दोनों बोर्ड हैं और देखिए दोनों बोर्ड के अंदर सेम ट्रांसफार्मर लगेगा, बारह जीरो बारह दो एम्पियर का ट्रांसफार्मर लगेगा और इसको आप टू पॉइंट वन के होम थिएटर के अंदर यूज कर सकते हैं। एकदम बढ़िया वर्क करेगा क्योंकि इसके अंदर एक आपका बूफर हो गया और दो आपकी सेटेलाइट हो गई, यानी कि लेफ्ट और राइट चैनल। तो ये बोर्ड भी बहुत बढ़िया वर्क करते हैं और कोई भी प्रॉब्लम नहीं आती। और मैं रिकमेंड ये करूँगा कि आप कभी भी अगर अपना 2.1 होम थिएटर के अंदर बोर्ड लगाएं तो आप ये वाला हीट सिंक का बोर्ड लगाएं, क्योंकि इस वाले हीट सिंक की बोर्ड की जो लाइफ है वो ज़्यादा है, क्योंकि यहाँ पर आपको हीट सिंक बड़ी मिल जाती है तो आईसी हीटिंग का जो प्रॉब्लम है कुछ परसेंट तक कम हो जाता है। तो इनकी भी मैंने वायरिंग दिखा रखी है बहुत पहले, और क्या कहते हैं आप मेरे चैनल पे जाके देखें, आपको सारी वीडियो मिल जाएगी सबकी वायरिंग की। तो इनको भी मैं साइड कर देता हूँ। अब हम ये वाला निकालते हैं। तो इसके अंदर बोर्ड है हमारा, तो इसके अंदर चवालीस चालीस बोर्ड है हमारा। तो चवालीस चालीस बोर्ड मैं उन भाई के लिए बोलूँगा जो भाई के पास तीस प्लस तीस वाट तक का स्पीकर है, क्योंकि ज़्यादा वाट का अगर स्पीकर लगाते हैं तो ये हीटिंग करने लग जाता है। तो इसलिए तीस प्लस तीस वाट का अगर कोई भी एम्पली स्पीकर है आपके पास तो आप इस बोर्ड का यूज कर सकते हो। और बास ट्रेबल इसके अंदर आपको मिल जाता है, ब्रिज रेक्टिफायर आपको इसके अंदर मिल जाता है। तो ये सिंगल डाई बोर्ड के अंदर बनाया हुआ है, आप चाहे तो एक अलग से डाई बोर्ड का बना सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए इसके अंदर जो ट्रांसफार्मर यूज होगा वो होगा आपका जीरो बारह तीन एम्पियर के अंदर यूज हो जाएगा और तीन एम्पियर में बढ़िया वर्क करेगा। और इसको आप यूज लेकिन अगर तीस प्लस तीस वाट के अंदर यूज करेंगे तो एकदम बढ़िया चलता है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आती इस बोर्ड के अंदर। अब देखिए, अब मैं फिर आपको ये वाला बोर्ड दिखाता हूँ। तो इसके अंदर देखते हैं कौन सा बोर्ड निकलता है।
तो ये वाला जो बोर्ड है हमारा, ये है हमारा चार आईसी के अंदर बीस तीस। तो यहाँ पर दो आईसी ब्रिज होती है, हमारी बीस तीस आईसी और दो हमारी सैटेलाइट के लिए होती है लेफ़्ट और राइट चैनल। तो ये वाला बोर्ड आप वहाँ यूज़ कर सकते हो जहाँ पर आपका 4.1 का कोई होम थिएटर है। तो वहाँ पर आप एक आईसी से दो स्पीकर दस दस वाट के चला सकते हो दोनों से, और बूफर यहाँ पर आप 25 से 30 वाट का चला सकते हो। एकदम बढ़िया वर्क करेगा और ट्रांसफार्मर आपका यहाँ पर होगा बारह ज़ीरो बारह तीन एम्पियर का। तो ये भी बहुत बढ़िया वर्क करता है अगर आप 4.1 के बोर्ड के अंदर होम थिएटर के अंदर इसको यूज़ करते हो। तो इसको भी हम साइड कर देते हैं, फिर हम ये वाला बोर्ड दिखाते हैं। क्योंकि दोस्तों देखिए, जब तक आपको यूज़ का नहीं पता होगा कि कौन सा बोर्ड हम कहाँ लगा सकते हैं और किस तरीके से उसका यूज़ कर सकते हैं, तब तक आपको कुछ भी नहीं पता चलेगा। तो यहाँ पर बीस तीस आईसी हमें पाँच मिल जाती है और यहाँ पर जो है हमें दो इसके अंदर ब्रिज मिल जाती है और तीन हमारी सैटेलाइट की होती है। तो जो ब्रिज है हमारी, आप अगर आप चाहे तो यहाँ पर बीस पचास भी लगा सकते हैं। देखिए अगर बीस तीस का यूज़ कर रहे हैं तो तो आप यहाँ पर चालीस वाट तक का बूफर को लगा सकते हैं। और अगर आप बीस पचास का यूज़ कर रहे हैं तो बीस पचास के अंदर आपका जो है इसके अंदर सत्तर वाट तक का बूफर लगा सकते हैं। और यहाँ पर जो है हमारी जो बीस तीस लगी हुई है तो आपको यहाँ पर चार चैनल मिल जाते हैं। तो चार चैनल के लिए आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर एक आईसी से दो चैनल चला रखे हैं। देखिए मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए, ये वाली जो आईसी है, देखिए यहाँ पर शॉर्टिंग कर रखा है। तो हमारी जो ये वाली जो आईसी है, पिन नंबर ये वाली, थ्री वाली, बीच वाली जो आईसी है, वहाँ पर शॉर्टिंग है। तो इस आईसी पे आप सिंगल स्पीकर को चलाएँ और इन दोनों आईसीओ पे डबल डबल स्पीकर चलाएँ, एकदम बढ़िया वर्क करेगा। और यहाँ पर आप तीन स्पीकर भी लगा लेंगे तो भी एकदम बढ़िया करता है। और अगर आप इसका 5.1 का होम थिएटर भी बनाना चाहते हैं तो वो भी बढ़िया वर्क करता है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आती। तो इसको भी मैं साइड कर देता हूँ। अब हम ये वाला बोर्ड निकाल लेते हैं। तो दोस्तों मैं अभी तक जितने भी बोर्ड लाया था मैं सारे आपको एक एक करके दिखा देता हूँ। इससे जो है आपका यूज का फ़ायदा हो जाएगा और आपको ये भी पता लग जाएगा कि हमारे चैनल पे कौन-कौन सी वायरिंग की वीडियो पड़ी है और आप जो है उसे जाके देख सकते हैं। देखिए ये वाला जो बोर्ड है आजकल मार्केट में बहुत ज़्यादा ट्रेंडिंग में है ये बोर्ड। ये बहत्तर पैंसठ और बीस तीस आईसी के अंदर है। तो बहत्तर पैंसठ की ये आईसी जो है हमारी पचास से साठ वाट तक का आउटपुट दे देती है। तो यहाँ पर तो ये देखिए जो ट्रांसफार्मर यूज होगा वो होगा बारह जीरो बारह पाँच एम्पियर का। बारह जीरो बारह पाँच एम्पियर का ट्रांसफार्मर यूज करेंगे और यहाँ पर जो बूफर है वो सत्तर वाट का चला जाएगा। और जो बीस तीस आईसी है सैटेलाइट की, वहाँ पर हमारे दस प्लस दस वाट के आप स्पीकर लगा सकते हो। और अगर आप दो स्पीकर भी लगा लोगे दस दस वाट के तो वो भी वर्क करेंगे। और यहाँ पर जो ट्रांसफार्मर है आप तीन एम्पियर में भी यूज कर सकते हो और पाँच एम्पियर में भी यूज कर सकते हो। एकदम बढ़िया वर्क करता है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी क्योंकि देखिए हीट सिंक इसका बहुत बड़ा है और हीटिंग प्रॉब्लम तो इसके अंदर जल्दी से कोई आएगी ही नहीं। तो एक बोर्ड और बचा हमारा, मैं इसको भी दिखा देता हूँ। तो इसका वीडियो तो आपने हाल ही में देखा होगा। ये वाला हमारा बहत्तर पैंसठ डबल चैनल के अंदर है।
ये देखिए, ये हमारा बहत्तर पैंसठ है टू पॉइंट वन। देखिए दोस्तों, ये हो गया हमारा बहत्तर पैंसठ टू पॉइंट वन। तो ये भी बोर्ड इस समय मार्केट में बहुत ज़्यादा ट्रेंडिंग में चल रहा है, क्योंकि इसका जो साउंड क्वालिटी है वो बहुत अच्छा है। तो यहाँ पर देखिए आप बूफर पे तो लगा सकते हैं पचास से सत्तर वाट तक का कोई भी बूफर, और यहाँ पर सैटेलाइट पे जो यूज कर सकते हैं वो यहाँ पर आप पच्चीस प्लस पच्चीस वाट आपको आउटपुट मिलता है। यानी कि आप अगर कोई सिंगल पेयर में भी कोई टावर बना रहे हैं तो सिंगल पेयर में क्या होता है कि वहाँ पर आपको एक बूफर मिल जाता है और दो स्पीकर मिल जाते हैं चलाने के लिए। तो वहाँ पर क्या है, आप स्पीकर की वाटेज भी बढ़ा सकते हो, क्योंकि ये 25 प्लस 25 वाट आउटपुट देता है। और यहाँ पर जो ट्रांसफार्मर यूज होगा वो होगा बारह जीरो बारह पाँच एम्पियर का। इसमें जो ट्रांसफार्मर यहाँ पर बारह जीरो बारह भी लगा सकते हैं आप, पंद्रह जीरो पंद्रह भी लगा सकते हैं और अट्ठारह जीरो अट्ठारह भी लगा सकते हैं। जो जैसा आप वोल्टेज बढ़ाएंगे वैसा ही आपको साउंड क्वालिटी मिलेगा। तो दोस्तों मेरा ये वीडियो आपको कैसा लगा, अगर अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना और बेल के आइकन को जरूर दबाना, क्योंकि मैं आगे भी आपके लिए ऐसी ही जानकारी लाता रहूँगा।